नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे lala hardayal के बारे में, जो कि एक महान क्रांतिकारी थे। lala hardayal जी का जन्म 14 अक्टूबर अठारह को दिल्ली के मोहल्ला चिड़ियाखाना यानी कि चांदनी चौक में हुआ था। इनके पिता का नाम गौरी दयाल माथुर व माता का नाम भोली रानी था। lala hardayal के मन में बचपन से ही देशभक्ति की भावना थी। सुंदर रानी नाम की महिला से सत्रह वर्ष की आयु में इनका विवाह हुआ था। इनको एक पुत्र की प्राप्ति हुई, लेकिन कुछ ही दिनों में उसका निधन हो गया और बाद में एक पुत्री हुई थी। lala hardayal ने दिल्ली में पढ़ते समय अमीर चंद, बाल मुकुंद आदि के साथ युवकों के साथ एक दल का गठन किया था। लाहौर में पढ़ते समय इनके दल में lala lajpat rai जैसे युवक भी शामिल थे। एमए की परीक्षा उत्तीर्ण कर छात्रवृत्ति से ये अध्ययन के लिए लंदन चले गए थे। lala hardayal अंग्रेजी सरकार की छात्रवृत्ति पर शिक्षा प्राप्त करना स्वीकार नहीं करते थे। लंदन में भारतीय विद्यार्थियों को मुख्य धारा में लाने के लिए इन्होंने पॉलिटिकल मशीनरी नामक संस्था बनाई थी। दो वर्ष के अध्ययन के बाद ये फिर भारत वापस आ गए। छोटी उम्र में ही ये आर्य समाज से काफी प्रभावित हो चुके थे। lala hardayal पंजाब नामक अंग्रेजी पत्र के संपादक भी थे। इनके बढ़ते प्रभाव को देखकर सरकारी हलकों में उनके गिरफ्तारी की चर्चा होने लगी। तब lala lajpat rai ने इन्हें विदेश भेजने का आग्रह किया। पेरिस में lala hardayal में वंदे मातरम और तलवार नामक पत्र का संपादन किया। 1910 में lala hardayal San Francisco America गए और वहां के मजदूरों को संगठित कर गदर नामक पत्र निकाला। अंग्रेजी साम्राज्य को जड़ से उखाड़ फेंकने के उद्देश्य से उन्होंने अमेरिका में 25 जून 1917 को गदर पार्टी की स्थापना की। lala hardayal ने जून 1915 में जर्मनी से दो जहाजों में बंदूक भरकर बंगाल भेजे, पर मुखबिर की सूचना पर इन दोनों जहाजों को जब्त कर लिया गया था। lala hardayal ने भारत का पक्ष प्रचार करने के लिए स्विट्जरलैंड, तुर्की आदि देशों की भी यात्रा की थी। जर्मनी में lala hardayal जी को कुछ समय के लिए नजरबंद कर दिया गया था, तो वहां से ये स्वीडन गए, जहां पंद्रह साल तक ये रहे। अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए कहीं से सहयोग न मिलने पर लाला ने शांति बार का प्रचार करने लगे। उन्नीस सौ उनतालीस में lala hardayal भारत आने के लिए उत्सुक थे, क्योंकि उन्होंने अभी तक अपनी पुत्री का मुंह तक नहीं देखा था। इनके पुत्री का जन्म इनके विदेश जाने के बाद हुआ था। चार मार्च उन्नीस सौ उनतालीस को विदेश से भारत आते समय विदेश में ही इनका निधन हो गया था। lala hardayal अपनी जिंदगी में कभी भी अपनी पुत्री का मुंह तक नहीं देख पाए। lala hardayal के मित्र लाला हनुमंत सहाय जब तक जीवित थे तब तक वो कहते रहे कि lala hardayal की मृत्यु स्वाभाविक नहीं थी, उन्हें जहर देकर मारा गया था। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।